जैसे मैंने इसको अन्बॉक्स किया तो जो बाहर का बॉक्स था वो तो एकदम सही था बट जब अंदर मैंने देखा थोड़ा सा डामेज है आपको सिंप्ली यहां नीचे से जो इस हुक को निकालना है मैं मेंशन रहता है प्लीज डू नाट एक्सेप्ट तेमपर्ट पैकेट तो मैंने पहले ही चेक कर लिया इसलिए आए थिंग कि जो अंदर बॉक्स है वो डैमेज ना हो जो कि मैं प्राइज में आपको वीडियो के इंड में बताऊंगा कि मुझे कितने का पड़ा बॉक्स प यहां पे अन ओफ के लिए है और इधर यह मोड के लिए यहां मोड मेंशन भी है बॉक्स देखिए अप अंदर भी थोड़ा डैमेज ही है इसको ओपेन करने के लिए यहां पे एक क्लिप दी गई है इस क्लिप आपको इधर आडियो के लिए मिल लाता है और इधर आप 3-way कर सकते हैं और साथ में आप इसको टेबल पर भी रख सकते हैं जो की क्वालिटी बहुत अच्छी है इस बटन की और देखिए कैमरा जो है वो स्टार्ट हो गया मोड को पर्चेस करना चाहिए गोप्रो के साथ में यह आपको माइक एडाप्टर लेने चाहिए आपको दिखाने वाला हूँ अगर आप मीडिया मॉड लगाकर गोप्रो से ब्लॉगिंग करते हैं तो उसकी क्लिया मॉड लेते हैं तो उसमें कौन-कौन से अपको एक्स्टा फीचर्स मिल जाते हैं अगर आप ब्लॉगिंग करने के शौकीन है या ब्लॉगिंग करने का सोच रहा है या मोटर ब्लॉग किया तो प्लीज मेरे यूटीब चनल को अभी सब्सक्राइब कर लिजए तो फैंट से पैकेट मुझे आज ही एमेजॉन से मिला और मैंने अभी तक इसको अन्बॉक्स नहीं किया आप देख सकते ही यह अभी तक सीर्ड है और यह अन्बॉक्स नहीं किया है आप एमेजॉन की कोई भी पैकेट लेंगे तो उसमें मैंशन रहाता है प्लीज दू नाट एकसेब टैमपड पैकेट तो मैंने पहले ही छेक कर लिया था लेने के पहले अब हम इसको अन्बॉक्स करते है और पैकेट को कट करते है तो पैकेट को ओपेन करते ही हमें जो है सबसे पहले यह तो इसको भी हम कट कर लेते हैं और कट करने के बाद में हमें जो है इसमें मिल लाता है बिल जो कि मैं प्राइज में आपको वीडियो के इंड में बताऊंगा कि मुझे कितने का पड़ा और यह रहा मेरा मीडिया मॉड बट इसका जो पैकेट है अंदर बॉक्स वो थोड़ा स लगरा है फ्र हम इसको हटाते है मैंने देखा कि यहां पे जो है इसका बॉक्स अंदर का डामेज है बाहर का बॉक्स था वो तो एकडम सही था बढ़ जब अंदर मैंने देखा थूड़ा सा डामेज है आप देख सकते हैं वीडियो में कि यह थोड़ा सा डामेज है तो अभी इसमें जो है बॉक्स पर यहां पर मेंशन है मीडिया मॉड गो प्रो और लिमिटेड वा तर उपन करके देखते हैं कि जो मीडिया मौड है क्या वो भी डामेज है या वो परफेक्ट कंडिशन में अब इसको अन्बॉक्सिंग करने के लिए सबसे बेस्ट है कि आपको इसकी जरुवत नहीं पड़ेगी आप सिंपल यहां पर देखिए एक निशान बना हुआ यारो क सिंपल आप इसको अन्बॉक्स करने के लिए सिंपली इसको हटा दीजिए और हटाने के बाद में इसको उपन करते ही सबसे पहले हमें इस टाइप का कुछ मिल जाता है बॉक्स में जिसके तुरू हम इसको बाहर निकालेंगे हमने निकालते ही हमें सबसे पहले जो मिलता है बॉक्स में वो कुछ बुकलेट टाइप का देख रहा है और इसमें लिम्टेड वारेंटी और यह भी फाल्तु कहीं लग रहा है मुझे और यह गोप्रो का है जिसमें मैंशन है आइधिंक कैसे लगता है और जो गोप्रो में बैटरी की जिगें पर उसको कैसे निकाला जाता है और कैसे अटाच करना है यह सारी चीज़ें इस बुकलेट में में इसमें ट्राइपट कैसे लगाएंगे और अगर हमें एक्स्टा में कोई भी चीज़ एसडी एमाई केबल हो आपको हिल्मेट मांड करने के लिए मिल जाता है और इस पर गोप्रो की ब्रैंडिंग है आप देख सकते हैं i hope वीडियो में शोग हो रहा हूँ गोप्रो माउंड के बाद में हमें बॉक्स में यह मिल जाता है क्योंकि जब हम हम हेलमेट में माउंड करेंगे इसको तो इसको जो टाइट करने के लिए नेट होता है वो यही है और उसके साथ में हमें यह मीडिया मॉड मिल जाता है और यह डेट कैप है तो चली देख लेते इसको भी निकाल तो निकालते ही कुछ ऐसा आपको दिख जाएगा यहां पर अन आफ के लिए है और इधर यह मोड के लिए यहां मोड मेंशन भी है गोप्रो की साइन है और इधर आपका माइक हो गया इसको हम इस तरीके से लगाएंगे इसमें और इसको ओपन करने के लिए एक क्लिप दी गई है इस क्लिप को हम ओपन करेंगे ओपन करने के बाद में ऐसा कुछ दिखेगा यहां पे सीरियल लंबर वगएरा मैंशन है और इधर यह टाइप सी जो हमारा गोप्रो में जाके सेट होगा और उसके बाद में जो है हम कुछ भी अगर बोलेंगे तो मीड अधर आपको मिल लाता है चार्जिंग के लिए एंड जो सबसे उपर है यह स्ट्री माइप पोट है तो यह तीन पोट आपको मिल लाते हैं बाकी अगर आपको लाइट लगाना है अपने गोप्रो पे तो यहां पर वह भी आप अटाच कर सकते हैं साथ में तो अगर आपको लेंस वगरा लगाने तो इधर आप लगा सकते हैं तो इसके थुरू ही यह सारी चीज़ें अटाच हो जाएंगे तो ऐसा कुछ हमारा मीडिया मौट दिखता है कॉमें बताइएगा कि आपको वर्थ लगा इतना प्राइज इस मीडिया मौट के लिए या नहीं अब हम इसक अधरी के से लगाएंगे तो लगेगा नहीं सबसे पहले क्योंकि यहां पर जो है यह टाइप C पोर्ट है जो कि यह अंदर होता है चार्ज करने के लिए तो सबसे पहले हम गोप्रो की जहां से बैटरी शो होती है उस कैप को निकालेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर ह इस मीडिया मॉड में है तो हमें इसको कनेक्ट करना है तो जब तक यह लगा रहेगा तो हम मीडिया मॉड कनेक्ट नहीं कर सकते हैं तो सबसे पहले हम इसको निकालेंगे इसको निकालने के बेस्ट ट्रे किये है कि आप सिंपली इसको अप साइड में खीच लें तो यह देख इसको सेम साइड में रखके और इस GoPro को अंदर हम इस Media Mod में प्रेस कर देंगे Simply उसके बाद में ये Cap जो है हम इसको लगा रहेंगे थोड़ा सा Tight First Time में क्योंकि मैंने ये Temper लगा रखा है GoPro पे इस वज़ा से ये दिक्कत आ रही है और अभी जो हमारा Media Mod है GoPro पे एक दम पर्फेक्टली सेट हो गया है आप देख सकते हैं और अगर आपने टेंपड लगा रखा है GoPro पे और तो थोड़ा सा इशू आएगा क्योंकि Tempered जो है वो थोड़ा सा बलकी होता है तो इस वज़ा से Media Mod लगाने में इशू आ सकता आपको अभी देखिया पर्फेक्टली शो हो रहा है और हम इसको चेक करते हैं कि इसका जो वोई से वो कैसा है तो अभी मैं जो आगे वीडियो बनाने वाला हूँ इसी से बनाने वाला हूँ इसको इसमें लगाने के बाद में हम इससे जो है वो ब्लॉगिंग कर सकते हैं अभी देखिए हमारा सेटएप कुछ ऐसा शो हो रहा होगा आपको comment में बताईएगा कि आपको ये setup कैसा लग रहा है then उसके बाद में हम आजाते हैं इधर पे आपके पास mode का button दिया हुआ है और इधर से आप capture वगएरा कर सकते हैं तो simply आप इसको press करेंगे जो की quality बहुत अच्छी है इस button की और देखिए camera जो है वो start हो गया तो media mode बहुत perfectly वर्क करेगा ऐसा मैंने सुना हुआ है review में इस tripod का सबसे best feature जो है आप इसको three way adjust कर सकते हैं और साथ में आप इसको table पे भी रख सकते हैं तो ऐसा कुछ हमारा media mode है tripod में लगने के बाद इसको मैं check करता हूँ और आपको feedback देता हूँ कि आपको इस media mode को purchase करना चाहिए gopro के साथ में या आपको mic adapter लेना चाहिए so friends अभी मैं आ गया हूँ outdoor में आपके लिए shoot करने कि अगर आप gopro से vlogging कर रहे हैं तो आपकी आवाज कैसी आती है और अगर आप इसमें media mode लगाते है gopro में तो आपकी आवाज कैसी आती है तो आप देख सकते हैं कि मैं अभी road के exact side में खड़ा हूँ और अभी मैं gopro से shoot कर रहा हूँ इसमें media mode नहीं लगा हूँ तो please comment section में बताये कि अभी आपको मेरी आवाज कैसी आ रही क्योंकि मुझे अभी नहीं पता चल रहा है कि मेरी आवाज clear आ रही है इसमें कितना ज़्यादा गाड़ियों का shore आ रहा है या noise आ रहा है बट इसके बाइद में मैं आपको दिखाने वाला हूँ अगर आप media mode लगाते हैं तो आपकी आवाज कैसी आती है आप लोगों के लिए शूट करने बाहर आया हूँ आप देख सकते हैं जो व्यू है वो कितना ज़्यादा प्यारा है और अभी मैं हूँ लखनों में और लखनों का यह जो पार्क है बहुत ज़्यादा फेमस है लखनों का जो पार्क जहां पर बहुत डेर सारी हाथियां है मतलब हाथियों का स्टैचू है उस पार्क का क्या ना हम है आप सभी लोग comment section में बताइएगा और व्यू जो है बहुत प्यारा है सुबह के साड़े नौ बच रहे हैं already में बता दिया हूँ सो अभी आपने जो मेरी ब्लॉगिंग देखी है यह विदाउट मीडिया मॉड था अब मैं मीडिया मॉड लगाने वाला हूँ और आप comment section में बताइएगा कि दोनों voice में कितना ज्यादा difference था सो friends अभी जो मैं ब्लॉग कर रहा हूँ अभी गोप्रो से मैं शूट नहीं कर रहा हूँ मतलब गोप्रो में जो मीडिया मॉड है वो मैंने लगा लिया है और अभी आप बताइएगा जो मेरी आवाज है उसमें difference है या नहीं है क्योंकि मीडिया मॉड की जो costing है अगर आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं तो बहुत लोग का कहना है कि आप नॉर्मल ब्लॉगिंग करते हैं गोप्रो से तो आपकी आवाज उती पर्फेक्ट नहीं आती है अगल बगल के जो noise है वो बहुत ज़ाद आते हैं वो थोड़ी सी अच्छी हुई है यह जैसे noise आ रहा था नॉर्मल गोप्रो से ब्लॉग करने पर क्या मीडिया मॉड से भी ब्लॉग करते टाइम सेम नॉइज आ रहा है सो आप चेक करिए सो भाई अभी करीब 10 बज रहे हैं सोबे के और आप देख सकते हैं पीछे हमारे गाड़ी जा रही है और यह पीछे पार्क है और भाई जो विदर है वो अभी ठंडी से गर्मी हो गई है यूकि धूप बहुत ज़्यादा तगड़ी है और आप पीछे का व्यू देख सकते हैं और यहां बहुत अच्छा पार्क टाइप का बना हुआ है आपको वाक और करना है तो बिल्कुल आप लखनों में रहते हैं तो यह 10 94 के पास में पढ़ता है और यह अगर आप लखनों में है तो यह पीछे जो मेरे पार्क दिख रहा है I think सबको पता होगा कि इस पार्क का नाम क्या है अभी मैं शूट कर रहा हूँ मीडिया मॉट से तो भाई इस मीडिया मॉट की कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा चली जाती है क्योंकि अगर आप गोप्रो पर्चेस करते हैं उसमें 40-50,000 रुपाय खर्च करते हैं उसके बाद में आपको माइक लेना होता है माइक के बाद में अगर आपको ब्लॉगिंग करनी है तो बहुत लोग बोलते हैं कि ब्लॉगिंग नॉर्मल गोप्रो से करिए तो जो वाइस है आपकी वो परफेक्ट नहीं आती है तो अभी मैं मीडिया मॉट से वीडियो बना रहा हूँ तो अगर आपको डिफरेंस लग रहा है तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में बताइए कि आप अगर गोप्रो पर्चेस की हैं कोस्टिंग क्या है तो यह मीडिया मॉट आपको करीब करीब आठ हजार रुपय का मिल जाता है अगर डिस्काउंट रहता है तो 7800 में भी आपको मिल जाता है अमेजॉन फिलिपकार्ट सब जिकें अब लेबिल है तो आपको पर्चेस करना हो आपको अमेजॉन फिलिपकार्ट पर मैं लिंक दे दूँगा आप पर्चेस कर सकते है और जो इसकी कॉस्टिंग है वो 7800 तो 8000 परती है बाकी बिग ब्ली और वगेरा डेज में आपको में भी सस्ते में मिल जाए बट आभी की जो एक्च्वल कॉस्टिंग है वो 8000 रुपए का मैंने पर्चेस किया है तो मेरे साब से वर्थ है क्योंकि इसमें आपको पोर्ट मिल जाते हैं जिसमें आप माइक लगा सकते हैं जब आप ब्लॉगिंग करते हैं मोटर ब्लॉगिंग करते हैं तो आप माइक लगा सकते हैं यूसबी के लिए अलग पोर्ट है बाकी मीडिया मॉड में आपको माइक तो अलेडी मिल जाता है इन विल्ट अगर आपको ये सारी फीचर्स यूज करने हैं तो बिल्कुल आप मीडिया मॉड लीजए अगर आपको इनहेंस करने हैं आपकी वोइस तो बिल्कुल आप मीडिया मॉड पर्चेस कर सकते हैं जिसकी कोस्ट है 7800 टू 8000 रोपीज अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चनल को सस्क्राइब करिएगा इस वीडियो को लाइक करेगा और शेयर करेगा मिलते हैं आप से नेक्स ब्लॉग में